Welcome to Genius IAS five minute knowledge series में आपका फिर से एक बार स्वागत है। कॉन्स्टिट्यूशन को जानने के लिए जो ये सीरीज शुरू किया है, इसमें हम directive principle of state policies को पढ़ रहे हैं और directive principle of state policies के बारे में हमने ऑलरेडी पढ़ा है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट फोर में आती है और Article 36 से लेके 51 के अंदर लिखी हुई है। ये हमने पढ़ा और इसमें आज जो हम जानने की कोशिश करेंगे वो हम तीन आर्टिकल्स जानेंगे, Article 47, Article 48 और Article 48a. इन तीन आर्टिकल्स को जानने की कोशिश करते हैं कि क्या क्या लिखा है इनमें। तो सबसे पहले Article 47 पे चलते हैं। इसको थोड़ा सा उल्टा लिखा है मैंने, ठीक है। पहले हम ये वाली चीज पढ़ेंगे, पहले लिखी भी यही चीज है, मैंने थोड़ा सा उल्टा लिख दिया, कोई बात नहीं। रेज लेवल ऑफ न्यूट्रिशन, कि स्टेट को क्या करना है कि लेवल ऑफ न्यूट्रिशन बढ़ाना है, साथ के साथ स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी बढ़ाना है और उसके साथ साथ improve public health, public health भी इंप्रूव करना है। ये स्टेट को काम दिया गया कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा कि स्टेट आप जो है यहाँ के लोगों का न्यूट्रिशन का लेवल बढ़ाओ और क्या बढ़ाना है, इनकी लाइफ को इंप्रूव करो और उसके बाद उसके साथ साथ इनके पब्लिक हेल्थ में भी इंप्रूवमेंट आना चाहिए। तो स्टेट को इंस्ट्रक्शन दिया, स्टेट ने इसके बदले क्या किया, स्टेट ने इसके बदले क्या क्या किया वो हम जानने की कोशिश करते हैं। जब उसको बोला गया कि रेज लेवल ऑफ न्यूट्रिशन, तो स्टेट के पास जवाब आया कि हम कर देते हैं इसको। उन्होंने मिड डे मील स्कीम शुरू कर दी। क्या कर दिया? मिड डे मील स्कीम शुरू कर दी, जहां से बच्चों का जो लेवल ऑफ न्यूट्रिशन है वो इससे बना रहे। तो ये तो हमने इंप्लीमेंट कर दिया। फिर स्टेट को बोला कि आपको जो है इंप्रूव करनी है हेल्थ, पब्लिक हेल्थ भी इंप्रूव करनी है। और स्टेट ने कई सारे ऐसे हॉस्पिटल, सरकारी अस्पताल खोले और कहीं ना कहीं अभी हम देखें तो आयुष्मान भारत की स्कीम इन्होंने शुरू कर दी। आयुष्मान भारत की स्कीम भी इन्होंने शुरू कर दी, जहां पर जहां पर पांच लाख तक का अगर हम देखें कि मेडिकल फैसिलिटीज हमें मिलती हैं, तो ये भी कर दिया। ये हमें Article 47 में बताया कि स्टेट को ये सब करना है और क्या क्या करना है। और बोला है कि prohibit consumption of intoxicating drinks, जितनी भी नशे वाली पेय पदार्थ हैं या फिर दवाइयां हैं, ड्रग्स हैं, उन सबको क्या बोलना है, प्रोहिबिट करना है, उन सबको हटाना है कि कोई ये सब नशे वाली चीजें, नशीली चीजों का सेवन ना करे, that are injurious to health, जो भी हेल्थ के लिए खराब है। तो इसी के चलते हुए अगर हम देखें तो गुजरात में हमारा लिकर बैन है, गुजरात में लिकर बैन है, उसी को देख के बिहार में भी लिकर बैन कर दिया गया है। हालांकि कई लोग इसमें भी कई बोलते हैं कि इंजूरियस टू हेल्थ नहीं है, लिकर का तो यूज मेडिसिन पर पर्पज के लिए भी किया जाता है, दवाइयों के लिए भी किया जाता है। तो ये केस सुप्रीम कोर्ट का है, सुप्रीम कोर्ट में चल भी रहा ऑलरेडी कि बिहार ने जो लिकर बैन किया है वो वैलिड है कि नहीं है। इसको तो हम दवाई के रूप में भी उपयोग करते हैं, तो उस केस में सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है। लेकिन अभी के लिए हम देखेंगे कि हमारे स्टेट को बोला हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा कि आपको ये सब बैन करना है, आपको ये सब प्रोहिबिट करना है। इसके साथ साथ ड्रग्स का भी प्रोहिबिशन किया हुआ है कि ड्रग्स को भी प्रोहिबिट करना है। और इसके लिए अगर हम देखें तो नारकोटिक्स ड्रग्स एक्ट ऑलरेडी है प्लेस में कि ड्रग्स के सेवन में उसमें सजा का प्रावधान ऑलरेडी किया हुआ है। नारकोटिक्स ड्रग्स एक्ट हमें ऑलरेडी इसमें मिला हुआ है, तो ये भी इंप्लीमेंटेड है, है ना। तो हम अगले उसकी बात करते हैं। तो हमारा 47 में ये सारी बातें लिखी थी। अगला क्या लिखा 48 में? 48 में लिखा है कि प्रोहिबिट करना है किस चीज को, slaughter of cow, cows, other milch and draught cattle and to improve their breeds. कि इन सब के स्लॉटर को बंद करना है, कहीं ना कहीं कि इनको मारा ना जाए, ना काऊ को मारा जाए, ना का, काऊ को मारा जाए। बेसिकली ये कहानी कैसे शुरू हुई थी कि मुद्दा उठा जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जा रहा था तो उस टाइम पे मुद्दा उठा कि हमें अब हमारी गाय को बचाना, गाय को हम माता के रूप में मानते हैं। तो वहीं पर जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे तो उनका थोड़ा सा इस चीज में बोला कि नहीं, ये बात आई थी कि इसको हम फंडामेंटल राइट में रखते हैं कि गांव गाय को ना मारा जाए। तो फंडामेंटल राइट में ना रखते हुए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने बोला नहीं, ऐसा नहीं है, सिर्फ काउ को क्यों, उसके अलावा और भी बहुत सारे यूजफुल एनिमल्स हैं, तो सबको बचाना चाहिए। तो सबने बोला हाँ सबको बचाते हैं। तो इसीलिए यहां पर सिर्फ काउ ना लिख के काउ के साथ साथ काउस भी लिखा है, या और भी जितने दुधारू पशु हैं वो लिखा है, या ऐसे कैटल्स जिनसे हमें और भी इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिलते हैं, तो उन सब के स्लॉटर को मना किया गया है। और ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में डालने का आइडिया हमारा था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में इसको डालने का आइडिया किसका था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का, कि हम राइट में नहीं रख सकते, कोई बात नहीं, इसको हम डीपीएसपी में रख देते हैं, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में रख देते हैं, ताकि यहाँ स्टेट को हम डायरेक्शन दे सकें कि आपको इन सबको बचाना है। तो ये हमारा यहाँ पर है। और इसी को देखते हुए कई स्टेट कई बार बीच बीच में काउ के स्लॉटर को बैन भी कर देते हैं, और उसके ऊपर फिर सुप्रीम कोर्ट में भी केस होता है। क्यों? क्योंकि कई जिंदगियां, जैसे अगर हम देखें कुरैशी, अगर हम देखें उनका जो जीवन चलता है वो बेसिकली इसी इन्हीं के मांस वगैरह पे चलता है, उसको बेचने पे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं उनके हम आर्टिकल 21 को एम्पर करते हैं, राइट टू लाइफ को एम्पर करते हैं, अगर हम बैन भी करते हैं तो ये सुप्रीम कोर्ट का केस है, इसको देखना कि करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर हमें पढ़ना है कि डीपीएसपी में क्या लिखा हुआ है। तो डीपीएसपी में लिखा हुआ है कि इसके स्लॉटर को बैन करना है इन सबके। और उसके साथ साथ एक और इंस्ट्रक्शंस इसमें दिए हुए हैं कि हमें एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री को मॉडर्न और साइंटिफिक लाइंस पे इंप्रूव करना है। इनके पालन को, इसे, इनके पशुपालन को हमें मॉडर्न और साइंटिफिक लाइंस पे इंप्रूव करना है ताकि इनको ज्यादा अच्छे तरीके से पाला जा सके, अच्छे तरीके से इनसे अच्छा यूज इनका लिया जा सके। तो ये भी हमारा 48 में स्टेट को बोला है। और उसके अलावा 48A हम जो आज जो पढ़ेंगे लास्ट 48A, मैंने पहले बोला था जब कैपिटल लेटर आता है उसके साथ में तो इसका मतलब इसको बाद में ऐड किया गया है। तो इसको भी ये शुरुआत में कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था, बाद में आर्टिकल ऐड किया गया 42nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा 1976 में।
1976 में। और यहां पर बोला गया कि हमें हमारे एनवायरमेंट को भी प्रोटेक्ट करना है और यहां के फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को सेफ गार्ड करना है। एनवायरमेंट को भी प्रोटेक्ट करना है और वाइल्ड लाइफ को भी, वाइल्ड लाइफ, वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट को भी सेफ गार्ड करना है। और इसी को देखते हुए अगर हम देखें कहीं ना कहीं हम एनवायरमेंटल, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट लेके आए। इसी के बाद अगर हम देखें तो हमारा एनवायरमेंट प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन एक्ट आया और उसी के बाद हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट भी हमने देखा। तो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट हमारे कहीं ना कहीं इसको लागू करने के लिए हमने लेके आए। तो ये हमारे तीन, अ, डीपीएसपी जो हमने आज प-, बोले थे वो सब हम देखे। आपको ये हमारी सीरीज पसंद आ रही है तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। कहीं पे फिर भी कोई डाउट रह जाता है या अगर कोई भी आपका सुझाव है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, take care, bye bye.